आज के वीडियो में जानेंगे कि क्लास नाइन में होते हुए आप NEET exam के लिए कैसे प्रिपेयर करें। My name is Shubham Jha, an educator by choice, a memory coach and a creative learner. Students, आप में से कई लोगों का सपना होगा कि आप एक अच्छा डॉक्टर बनना चाहते हो, जैसे आप अपना ट्वेल्थ स्टैंडर्ड दे देते हो, और अच्छा डॉक्टर बनने के लिए ऑफकोर्स आपको एक अच्छा कॉलेज चाहिए, और अच्छे कॉलेज के लिए आपको एक एग्जाम देना पड़ता है जिसका नाम है neet. ये एग्जाम बेसिकली क्लास ट्वेल्व के बाद दिया जाता है, जिसको भी डॉक्टर मेडिकल का ये एक मेडिकल का एंट्रेंस एग्जाम है, तो जिसको भी डॉक्टर बनना है, अच्छे कॉलेज से मेडिकल कंप्लीट करना है, वो लोग ये एग्जाम देते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEET preparation from class nine. तो अगर आप एक क्लास नाइन के स्टूडेंट हो तो आपको neet के लिए किस तरीके से प्रिपेयर करना है। मैंने एक बहुत ही अच्छा थॉट लिखा है यहाँ पे, जिसके बारे में मैं आगे शेयर करता हूँ आपसे। और ये ये थोड़ा सा छोटा सा वीडियो देख के आपको समझ में आ गया होगा कि एक पंछी है जो खा रही है। तो मैंने लिखा है early bird catches the prey. इसका मतलब क्या होता है कि जो सबसे शुरू में शुरू करता है उसको खाना मिल जाता है, उसको शिकार मिल जाता है, वो शिकार कर लेता है। Early bird catches the prey. तो अगर आप क्लास नाइन से शुरू करते हो अपना प्रिपरेशन, भले आप पांच परसेंट, चार परसेंट, तीन परसेंट करते हो, लेकिन आपके पास हमेशा एक एडवांटेज है। इस वीडियो में मैं कोई स्ट्रैटेजी शेयर नहीं करने वाला हूं आप लोगों के साथ, बट वो सारे इंपॉर्टेंट चीजें शेयर करूंगा जो जरूरी है neet के प्रिपरेशन के लिए। अगर आप कहते हो तो इस वीडियो के बाद मैं आप लोगों के साथ कोई स्ट्रैटेजी भी शेयर करूंगा किसी neet टॉपर से बात करके। तो प्लीज आप लोग बताना कमेंट करके क्या आपको चाहिए। बट उससे पहले बात करते हैं कि क्या क्या जरूरी है अगर आप क्लास नाइन में हो तो। देखो, neet जो एग्जाम है वो ऑल ओवर इंडिया होता है, तो मैं ऐसा कंसिडर करके चल रहा हूं कि आप लोग अगर neet देना चाहते हो तो आप जरूर NCERT, मतलब जो सीबीएसई सीबीएसई के जो textbooks होते हैं उनको रेफर कर रहे होगे, ठीक है। तो देखो, सबसे पहला जो चैप्टर है बायोलॉजी से, राइट, वो है फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। अगर आप क्लास नाइन का NCERT खोल के देखोगे तो बायोलॉजी का जो पहला चैप्टर मिलता है फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। इस फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ में आप क्या करते हो, आप सेल के बारे में पढ़ते हो, सेल के अलग अलग ऑर्गन्स के बारे में पढ़ते हो, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, ठीक है, और ऐसे बहुत सारी चीजों के बारे में आप पढ़ते हो कि भाई माइटोकॉन्ड्रिया के बाद आप मान लो कि आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है, न्यूक्लियस क्या होता है, डी एन ए क्या होता है। अब सिमिलर एक चीज आप क्लास इलेवन में भी पढ़ते हो, that is cell the unit of life. तो इसमें भी आप बेसिकली सेल के बारे में पढ़ते हो। फिर एक चैप्टर है बायोमोलिक्यूल, जो थोड़ा सा अलग होगा और शायद तुमको थोड़ा बहुत समझ में ना भी आए, लेकिन मेरा ये सजेशन रहेगा कि once you are done with this chapter, आप सेल वाला चैप्टर पढ़ लेते हो तो आपको अब ये चैप्टर्स पढ़ना चाहिए, cell the unit of life, biomolecules and cell cycle and cell division. अगर इस चैप्टर की बात करूं तो इस चैप्टर के एंड में, लास्ट में एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है माइटोसिस और मियोसिस। तो आप उस कॉन्सेप्ट के बारे में और सेल डिवीजन होता कैसे एग्जैक्टली बहुत डिटेल में पढ़ते हो cell cycle and cell division में, तो आप उसको गो थ्रू करो। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि भैया ये सब मैं पढ़ तो लूंगा जो, लेकिन जो चीजें मुझे समझ नहीं आएगी उनका क्या। एटलीस्ट आप पढ़ो, अभी मैं आगे बताऊंगा कि कैसे करना है। चलिए, अगला जो चैप्टर होता है आपका बायो का वो है टिश्यूज, राइट। आप लोगों ने पढ़ा होगा और ये टीचर ये वाला लेक्चर मतलब ये जो चैप्टर है आपको काफी कॉम्प्लिकेटेड लगता होगा टिश्यूज। तो मैं आपको बताता हूँ टिश्यूज पढ़ने के लिए प्रॉब्लम क्यों होता है बच्चों को, क्योंकि बच्चे बहुत ज्यादा चीजें समझने जाते हैं। यहाँ पे आपको कैरेक्टरिस्टिक को याद रखना है, राइट, समझने के बाद। तो वैसा ही कोई चैप्टर आपको मिलता है morphology of the morphology of plant, ठीक है, मॉर्फोलॉजी ऑफ प्लांट थोड़ा मैंने गलत लिख दिया है, फ्लावरिंग प्लांट है, फ्लावरिंग प्लांट है, मॉर्फोलॉजी का फ्लावरिंग प्लांट। फिर एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, ये फ्लावरिंग नहीं हो पाया, सही से लिखा नहीं गया। अच्छा, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स। तो ये जो तीन चैप्टर है, अगर एक बार ये चैप्टर आप पढ़ लेते हो, ठीक है, एक बार आप टिश्यूज पढ़ लेते हो, तो मेरे हिसाब से ये तीन चैप्टर आपको जाके पढ़ना चाहिए फ्रॉम क्लास इलेवेंथ स्टैंडर्ड। आगे बढ़ता हूँ, गुड न्यूज शेयर करना है मुझे तुम लोगों के साथ, ठीक है। I wanted to share a good news, ठीक है। तो ये गुड न्यूज क्या है वो देख लो जरा ध्यान से, कि अगर आप एक क्लास नाइन के स्टूडेंट हो, क्लास टेन के स्टूडेंट हो या क्लास इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके लिए एक स्कॉलरशिप टेस्ट हो रहा है जिसका नाम है विक्ट्री स्कॉलरशिप टेस्ट, ठीक है। इसमें एनरोल करने के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में रहेंगे, लेकिन पहले थोड़ी बातें सुन लो। या ये महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए है, जो भी ये स्कॉलरशिप देगा class nine ten eleven twelve का स्टूडेंट, जो कि ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को होने वाला है at twelve thirty P M, उस उनमें से टॉप फोर स्कोरर्स को फ्रॉम ईच गोल है, class nine tenth eleven twelfth, each goal top four scorers will get a plus subscription. उनको अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन मिलेगा और जो भी इंडिया के टॉप एजुकेटर है उनसे सीखने का मौका मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो मैं तुम लोगों को बोलना चाहता हूं कि विक्ट्री स्कॉलरशिप स्कॉलरशिप टेस्ट जो है उसमें जाके एनरोल कर लो। एनरोल करने के लिए तुम्हें कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक हो गए, डिपेंड्स कि तुम कौन से क्लास में, class nine tenth eleven twelfth, उस पर क्लिक करना और वहां पे जाकर के एनरोल कर लेना। और तुम्हें कोड यूज करना है एस जे सुपर टेन, यहाँ पे दिख रहा है एस जे सुपर टेन। जी हाँ, अगर आप यूट्यूब से जा रहे हो तो आपको ये कोड यूज करके जाना है एस जे सुपर टेन, और आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस स्कॉलरशिप टेस्ट में एनरोल कर लोगे और जाके फोड़ देना टेस्ट में, मचा देना, ठीक है। और स्कॉलरशिप का जो प्राइज है, जो टॉप फोर स्कोरर है उनमें से एक आप होने चाहिए, ठीक है। मुझे कमेंट करके बताओगे कि भैया मुझे मिल गया, thank you, okay. तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक है, आपको ये कोड यूज करना S J super ten. All the best for victory scholarship test, मचा देना। साढ़े बारह बजे है ट्वेंटी टू अगस्त को, code S J super ten, link is in the description. Let's move further. बच्चों एक और चैप्टर आप पढ़ते हो जो आपको काफी ज्यादा <laughs> कॉम्प्लिकेटेड लगता है, diversity in living organism, right. तो ये जो चैप्टर है इसके जैसा ही कोई चैप्टर आपको मिलता है the living world, ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में basically, biological classification, plant kingdom and animal kingdom. तो ये सारी चीजें भी आपको पढ़ लेनी है। एक बार आपका ये हो जाता है तो इलेवन ट्वेल्थ के textbook को डाउनलोड कर लेना बेसिकली, और आपको एटलीस्ट इसको रीड कर लेना है। तो ये चैप्टर्स हैं जो आपको रीड करने हैं once you are done with this chapter in class nine. Similarly अगर तुम एक बार ये चैप्टर पढ़ने का, तो आप जब ये चैप्टर पढ़ लेते हो why do we fall ill, I think वो इलेवेंथ में था, ठीक है, why do we fall ill, उसके बाद ये चैप्टर्स है human health and diseases and microbes in human welfare, ये आपको पढ़ लेना है एनसीईआरटी में से क्लास इलेवन ट्वेल्थ का।
फिर अगला एक चैप्टर आप पढ़ते हो नेचुरल रिसोर्सेस। एक बार ये पढ़ के हो गया तो आपको एनवायरमेंटल इश्यूज भी पढ़ना है from class eleven twelve standard, ठीक है। तो अब तुम सोच रहे होगे कि यार ये सब तो ठीक है, ये सब तो ठीक है, लेकिन मुझे एक बात बताओ कि इन चैप्टर्स के बारे में मैं पढ़ तो लूंगा, लेकिन चीजें अगर मुझे नहीं समझेगी तो मैं कहां से समझूंगा। देखो अनअकैडमी पे काफी सारे Free क्लासेस होते हैं neet के कैटेगरी में, इसी तरीके से बहुत सारे यूट्यूब के क्लासेस होते हैं अनअकैडमी के। इसके अलावा बहुत सारे जो क्लासेस हैं यूट्यूब पे और भी जगह से बहुत सारे टीचर्स, बहुत सारे फैकल्टीज Free में पढ़ा रहे हैं यूट्यूब पे, तो तुम जाके एटलीस्ट Free मटेरियल से रिफर कर सकते हो जब तक तुम क्लास नाइन और टेन में हो। एक बार जब तुम इलेवन ट्वेल्थ में जाओगे तो कहीं से भी पेड वाले क्लासेस ले लेना, लेकिन अभी के लिए तुम्हें जो जो चीजें नहीं समझ में आ रही वहां से देख सकते हो। देखो अभी तुम्हें कुछ भी याद नहीं करना है, बस गो थ्रू करके रखना है कि जब तुम इलेवन ट्वेल्थ में इनको प्रिपेयर करने जाओगे तो तुम्हारे लिए चीजें नई नहीं होनी चाहिए। आप समझ गए? तो काफी सारे बच्चों ने मुझे बोला था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया जिसमें मैंने आपको बेसिकली ये बताने की कोशिश करी है कि किस तरीके से और क्या क्या चीजें हैं जो आपको प्रिपेयर करना है being in a class nine. अगर आप क्लास नाइन में हो तो आपको क्या क्या चीजें प्रिपेयर करनी है अगर आप neet का एग्जाम आगे देना चाहते हो। अगर तुम में से कोई जेई का एग्जाम देना चाहता है तो मुझे कमेंट कर सकता है। सिमिलरली एक वीडियो मैं जेई के लिए भी बना दूंगा। इस चैनल पे मेरा मेजॉरिटी फोकस क्लास नाइन के लिए है। स्टूडेंट, मैं एक बात और बताना चाहता हूँ आप लोगों की कि मेरा एक नया चैनल है जिसका नाम है Shubham Jha सीबीएसई, जिसपे मैं सीबीएसई से रिलेटेड चीजें बताने वाला हूँ क्लास नाइन एंड टेन के लिए, तो आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे आपको चैनल का दिख रहा होगा लोगो और आप यूट्यूब पे सिंपली सर्च कर सकते हो। Thank you so much. अब जाओ और मचाओ। सारे textbook आप डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि एनसीईआरटी के textbook कहाँ से डाउनलोड करने हैं। दोनों को पढ़ना एंड बस पढ़ाई करो। All the best for your NEET preparation. Your brother is with you, मैं तुम्हारे साथ हूँ। चलो take care, have a good day, happy learning.